नमस्कार बच्चों। बच्चों, उम्मीद है आप स्वस्थ होंगे, खुश होंगे। तो बच्चों, आज हम अपने नए अध्याय के साथ फिर उपस्थित हुए हैं और हमारा ये जो अध्याय है वो कक्षा सात का अध्याय नंबर पाँच है और इसका शीर्षक है औरतों ने बदली दुनिया। तो बच्चों, आपने ये जो हम अध्याय पढ़ने जा रहे हैं, इससे पहले वाले अध्यायों में आपने पढ़ा होगा कि महिलाओं के द्वारा जो काम किया जाता है घरों में, वो काम नहीं माना जाता, अर्थात उसको महत्व नहीं दिया जाता। आज के इस अध्याय में हम कुछ ऐसी ही बातें करने जा रहे हैं जो उससे आगे हैं। जैसे कि क्या होता है कि कुछ ऐसे व्यवसाय हैं जहां पर महिलाओं को कम महत्व दिया जाता है, जबकि पुरुषों को ज़्यादा महत्व दिया जाता है। और इसके साथ-साथ हम ये भी जानने का प्रयास करेंगे इस अध्याय में कि महिलाओं ने किस प्रकार समानता प्राप्त करने के लिए कुछ संघर्ष किए, और साथ ही हम ये भी जानेंगे कि किस प्रकार जो शिक्षा है महिलाओं के लिए नए अवसर प्राप्त करवाती है। और उसके साथ-साथ हम कुछ महिलाएं जो हैं जो आगे आई थी इतिहास में भी और अभी भी, उनके बारे में जानने का प्रयास करेंगे। और साथ ही अंत में ये भी जानेंगे कि महिला आंदोलनों ने किस प्रकार इस भेदभाव को ख़त्म करने के लिए इन चुनौतियों को स्वीकारा और किस प्रकार उसके लिए उन्होंने प्रयत्न किए। तो बच्चों, इस अध्याय को हम दो भागों में बांटकर करेंगे और इस वीडियो में हम इसका पहला भाग करेंगे। तो बच्चों, ये जो हमारा अध्याय है इसका प्रारंभ हम एक क्रियाकलाप के माध्यम से करने का प्रयास करेंगे। बच्चों, अगर आपसे कहा जाए कि कुछ लोगों के चित्र बनाएं, मान लीजिए नीचे जो डिब्बे दिए गए हैं आपने उन लोगों के चित्र बनाने हैं जिनके नाम नीचे लिखे हैं, जैसे एक किसान, एक मिल मजदूर, एक नर्स, एक वैज्ञानिक, एक पायलट और एक शिक्षक। चलिए, आपने जो चित्र बनाए उनको हम एक तालिका के माध्यम से भरें। हम इस तालिका को तीन भागों में बांटेंगे। पहले भाग में हम वर्ग लिखेंगे, दूसरे में हम पुरुष चित्र लिखेंगे और तीसरे में हम महिला चित्र लिखेंगे। वर्ग में हम पहले शिक्षक, फिर किसान, फिर मिल मजदूर, फिर नर्स, फिर वैज्ञानिक, फिर पायलट।
क्या आप कुछ देखते हैं? पहली बात, क्या महिलाओं की अपेक्षा पुरुषों के चित्र अधिक हैं? क्या सबने नर्स के लिए एक ही महिला का चित्र बनाया है? क्यों? क्या महिला किसानों के चित्र तुलनात्मक रूप से कम है? यदि हैं तो क्यों? आपकी किताब में दिया गया है कि रोजी मैडम की क्लास में तीस बच्चे हैं। रोजी मैडम एक अध्यापिका हैं, एक शिक्षिका हैं और ये जो क्रियाकलाप है, ये जो एक्टिविटी है, उन्होंने अपनी कक्षा में करवाई और उन तीस बच्चों के हिसाब से ये क्रियाकलाप को करवाया। अब क्या हुआ, वर्ग जब हम बात कर रहे थे कि उसमें शिक्षक, किसान, मिल मजदूर, नर्स, वैज्ञानिक और पायलट हैं, और क्या हुआ कि आगे जो पुरुष चित्र और जो महिला चित्र दिए गए हैं उसमें क्या हुआ कि जब शिक्षक की बात आई तो 30 में से 25 बच्चों ने महिला चित्र बनाए, जबकि किसान की जब बात आई तो 30 में से 30 बच्चों ने पुरुष चित्र बनाए, और जब मिल मजदूर की बात आई तो उसमें भी 25 पुरुष चित्र थे जबकि केवल 5 महिला चित्र थे। और जब नर्स की बात आई तो सारे के सारे बच्चों ने महिला की ही तस्वीर बनाई। और जब वैज्ञानिक की बात आई तो 30 में से 25 बच्चों ने पुरुष चित्र बनाए जबकि केवल 5 ने महिला चित्र बनाए। और जब पायलट की बात आई तो 27 पुरुष चित्र थे जबकि केवल 3 ही महिला चित्र थे। तो इस तालिका के माध्यम से हम क्या अंदाज़ा लगा सकते हैं? हम देख रहे हैं, अंदाज़ा ही नहीं, हम ये अच्छी तरह से एक निष्कर्ष पर पहुंच सकते हैं कि जो बच्चे हैं वो ये जानते हैं कि जो शिक्षक हैं वो महिलाएं ज़्यादा अच्छी होती हैं। इसी प्रकार जो नर्स होती है वो भी महिलाएं ही नर्स का काम अच्छी तरह से कर सकती हैं, जबकि जो किसान हैं वो केवल पुरुष ही होंगे और वैज्ञानिक और पायलट भी ज़्यादा पुरुष होंगे, जबकि महिलाएं उनकी संख्या कम होगी। तो बच्चों, आपने इस तालिका में देखा कि 30 के 30 बच्चों ने नर्स का जो चित्र बनाया वो महिला का था। अब सभी बच्चों के दिमाग में एक ही बात थी कि जो नर्स होती है वो अच्छी तरह से देखभाल करती है और महिला भी अच्छी तरह से देखभाल कर सकती है और मरीजों को अच्छी तरह से संभाल सकती है।
कहने का भाव ये है कि बच्चों के मन में ये बात आ रही है या आ गई है कि नर्स अगर कोई व्यवसाय अपनाता है नर्स का, तो महिला को ही नर्स का व्यवसाय अपनाना चाहिए। और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जब किसान की बात आई तो 30 बच्चों ने किसान को पुरुष के रूप में दिखाया, जबकि ये धारणा वो तो बच्चों के मन में है, जबकि हम देखते हैं कि जो महिलाएं हैं वो खेती से जुड़े कितने काम करती हैं। एक प्रकार से देखा जाए तो किसान का काम तो वो भी करती हैं, वो बुआई भी करते हैं, वो खरपतवार को बाहर निकालते हैं, वो कटाई भी करती हैं, बहुत काम करती हैं, लेकिन फिर भी बच्चों के मन में अगर किसान का चित्र आया तो पुरुष का आया, और जब पायलट और वैज्ञानिक का चित्र आया तो वो भी पुरुष का चित्र आया। अब इससे वो क्या अंदाजा लग रहा है कि उनको लगता है कि जो महिलाएं हैं दिमागी काम जो हैं वो कम करती हैं, जबकि जो पुरुष हैं पायलट और वैज्ञानिक क्योंकि ज़्यादा दिमागी वाले काम होते हैं और इसलिए उन्होंने उनके चित्र बनाए। परंतु अगर हम ये देखें तो ये रूढ़िवादी धारणाएं हैं। रूढ़िवादी धारणाएं क्या कि जो किसान होंगे वो केवल पुरुष होंगे, जो नर्स होगी वो महिला होगी, और जो वैज्ञानिक और पायलट होंगे वो भी पुरुष होंगे। ये एक रूढ़िवादी धारणा है। रूढ़िवादी धारणा कौन सी होती है? जो पुरानी है, जो पुराने रीति रिवाजों पर आधारित है, जो परंपरा से चली आ रही है कि बस ऐसे ही है और ऐसे ही रहेगा। ये रूढ़िवादी धारणा होती है जिसको लोग मानते चले आ रहे हैं और उसमें किसी प्रकार का कोई भी बदलाव नहीं चाहते। लेकिन ये रूढ़िवादी धारणा है कि जो महिलाएं हैं वो ना तो डॉक्टर बन सकती हैं, ना इंजीनियर बन सकती हैं, ना वैज्ञानिक बन सकती हैं, ना पायलट बन सकती हैं, उनको तो शादी करके बस अपना घर बसा लेना चाहिए। लेकिन अगर हम दो उदाहरणों को देखें जो आपके इस अध्याय में दिए गए हैं, तब आपको एहसास हो जाएगा कि ये जो रूढ़िवादी धारणा है बिल्कुल गलत है। सबसे पहले हम जेवियर का उदाहरण लेते हैं। अब जेवियर कौन है? दसवीं क्लास में पढ़ता था, अभी अभी उस, उसका परिणाम आया है और वो अच्छे नंबरों से उत्तीर्ण हुआ है। उसको विज्ञान में और गणित में बेशक कम अंक मिले हैं, लेकिन इतिहास में और भाषाओं में उसको अच्छे नंबर मिले हैं। लेकिन जब उसके माता-पिता ने उसका ये परिणाम देखा तो उनको दुख हुआ। हालांकि जेवियर बहुत खुश है अपने परिणाम से। तो जेवियर की माँ उससे कह रही है, हे भगवान जेवियर, गणित में तुम सिर्फ पैंसठ प्रतिशत लाए हो, भौतिक शास्त्र में भी तुम्हारे अंक बहुत कम है।
मुझे पता है माँ, पर कोई बात नहीं, क्योंकि मैं गणित और विज्ञान पढ़ना भी नहीं चाहता हूँ, मैं इतिहास पढ़ना चाहता हूँ। तुम इतिहास क्यों पढ़ना चाहते हो? उसके पापा बोले, अपने भविष्य के बारे में सोचो, तुम्हें एक अच्छी नौकरी करनी है, इतिहास से तुम्हें क्या मदद मिलेगी, इसमें कोई भविष्य नहीं है। पर मुझे गणित और विज्ञान अच्छा नहीं लगता। समझदारी से काम लो बेटे, गणित ले लो और साथ साथ कंप्यूटर भी सीख लेना, कंप्यूटर सीखने से नौकरी आसानी से मिल जाती है। तो इस प्रकार इस उदाहरण से हम क्या देख रहे हैं, हम पहले कह रहे थे कि जो महिलाएं होती हैं वो दिमागी काम कम करती हैं। अब आप देख रहे हैं कि जो जेवियर है वो तो पुरुष ही है एक प्रकार से। अब वो वो तो ना तो विज्ञान पढ़ना चाहता है, ना वो गणित पढ़ना चाहता है, वो तो इतिहास और भाषा से संबंधित विषयों को अपना भविष्य बनाना चाहता है। एक प्रकार से ये रूढ़ियों को तोड़ने वाली बात हुई। अभी हम एक और उदाहरण देखेंगे जिसमें रूढ़ियों को, जो पुरानी चीजें आ रही हैं, उनको तोड़ने की बात कही गई है। पहले हमने जेवियर यानी एक पुरुष का उदाहरण लिया, अब हम एक महिला का उदाहरण लेंगे। बच्चों, आपने देखा होगा कि रेल का इंजन आदमी चलाते हैं, पर झारखंड के एक गरीब आदिवासी परिवार की 27 वर्षीय महिला लक्ष्मी लाकरा ने इस धारा का रुख बदल दिया है। उत्तरी रेलवे की वह पहली महिला इंजन चालक है। वास्तव में क्या है कि रेलवे को कई भागों में बांटा हुआ है और हम ये बात कह रहे हैं कि वह उत्तरी रेलवे की पहली महिला इंजन चालक है। लक्ष्मी के माता-पिता पढ़े लिखे नहीं हैं, पर उन्होंने अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए बहुत संघर्ष किया। लक्ष्मी की शिक्षा एक सरकारी स्कूल में हुई। स्कूल में पढ़ने के साथ-साथ लक्ष्मी घर के कामों व अन्य जिम्मेदारियों में भी हाथ बंटाती रही। उसने मन लगाकर और मेहनत से पढ़ाई की और स्कूल पूरा करके इलेक्ट्रॉनिक्स में डिप्लोमा अर्जित किया। फिर वह रेलवे बोर्ड की परीक्षा में बैठी और पहली ही कोशिश में उत्तीर्ण हो गई। तो इस प्रकार हम ये देखते हैं कि लक्ष्मी लाकरा ने ये जो रूढ़िवादी धारणा थी कि महिलाएं दिमागी या तकनीकी काम नहीं कर सकती, उसने एक इंजन चालक बनकर के इस रूढ़िवाद को चुनौती दी। बच्चों, हम लोग सीखते हैं, क्यों सीखते हैं? परिवर्तन के लिए, ताकि हमारे अंदर बदलाव हो, हमारे अंदर नई चीज़ें आएं और हम कुछ सीखें और दूसरों को भी सिखाएं। और स्कूल में जब हम जाते हैं तो बहुत कुछ सीखते हैं।
आज की अगर हम बात करें तो आज विद्यालय में, स्कूल में कितने बच्चे जा रहे हैं, परंतु जब हम लगभग 200 साल पहले या उससे पहले की बात करते हैं तो क्या हम जैसा आज का वातावरण है, जैसा आज का माहौल है, क्या वैसा था? बिल्कुल भी नहीं। पहले बहुत ही कम बच्चे पढ़ने स्कूल में जाते थे। पहली बात तो विद्यालय बहुत दूर दूर तक होते थे और इसलिए बच्चे जो स्कूल में जाते थे उनकी संख्या बहुत ही कम थी। और माता-पिता के दिमाग में हमेशा ये बात रहती थी कि क्यों ना हमारा जो घर का लड़का है, घर का जो बेटा है, हम उसको पढ़ाएं, क्योंकि उसी ने हमें बाद में देखना है। और अगर लड़की को पढ़ाएंगे, जो बेटी को पढ़ाएंगे, वो तो शादी करके घर में चली जाएगी, हमें उसको पढ़ा लिखा के क्या फ़ायदा। और उस समय इस प्रकार जो लड़कियों की जो शिक्षा के साधन थे बहुत कम थे। एक तो घर से ही उनको किसी प्रकार का कह सकते हैं प्रोत्साहन नहीं मिलता था और साथ-साथ स्कूल जो थे बहुत दूर-दूर होते थे। अब सुरक्षा की दृष्टि से कह लो या और अन्य कई कारणों से अगर कह लें तो जो लड़कियां थी स्कूल में बहुत कम जा पाती थी और उन्हें घर में ही कुछ हस्तकलाएं सिखाई जाती थी, जैसे कुम्हारी थी, बुनकरी थी या अन्य कोई और हस्तकला थी। लेकिन धीरे-धीरे 19वीं शताब्दी, शताब्दी यानी 100 वर्षों के समय को शताब्दी कहते हैं, और 19वीं शताब्दी के प्रारंभ में यानी 19वीं शताब्दी का अर्थ हुआ कि 1801 से चलता हुआ 1900 तक जो जाता है वो 19वीं शताब्दी होगी। तो इस काल में क्या हुआ, धीरे-धीरे नए जो विचार थे वो सामने आए और लोगों ने, खास पुरुषों ने भी और महिलाओं ने भी इस जो पुरानी व्यवस्था चली आ रही थी उसको तोड़ने का प्रयास किया और धीरे-धीरे महिलाओं को, अपनी बेटियों को स्कूलों में भेजना शुरू कर दिया। हालांकि इसका बहुत विरोध हुआ क्योंकि जो पुराने लोग थे वो इस प्रकार की व्यवस्था में किसी प्रकार का बदलाव नहीं चाहते थे, लेकिन फिर भी कई महिलाओं ने आगे आकर के इस रूढ़िवाद को तोड़ा और एक प्रकार से एक नई व्यवस्था को जन्म दिया। आइए अब हम कुछ दो तीन महिलाओं की बात करें जिन्होंने अपने संघर्ष के दम पर, अपने बलबूते जो पुरानी रूढ़िवादी धारणा थी उसको तोड़ा और शिक्षा को प्राप्त किया। आइए हम रास सुंदरी देवी का अनुभव पढ़ें जो 200 वर्ष पूर्व पश्चिमी बंगाल में पैदा हुई थी।
साठ वर्ष की अवस्था में उन्होंने बंगला भाषा में अपनी आत्मकथा लिखी। उनकी पुस्तक अमार जीबोन किसी भारतीय महिला द्वारा लिखित पहली आत्मकथा है। आत्मकथा वो होती है जब कोई व्यक्ति अपनी कहानी को स्वयं लिखता है, उसको आत्मकथा कहते हैं। रास सुंदरी देवी एक धनवान जमींदार परिवार की गृहिणी थी। उस समय लोगों का विश्वास था कि यदि लड़की पढ़ती लिखती है तो वह पति के लिए दुर्भाग्य लाती है और विधवा हो जाती है। इसके बावजूद उन्होंने अपनी शादी के बहुत समय बाद स्वयं ही छुप छुप कर लिखना पढ़ना सीखा। रास सुंदरी देवी अपनी आत्मकथा में लिखती हैं, मैं अत्यंत सवेरे ही काम करना शुरू कर देती थी और उधर आधी रात हो जाने के बाद भी काम में लगी रहती थी। बीच में भी विश्राम नहीं होता था। उस समय मैं केवल चौदह वर्ष की थी। मेरे मन में एक अभिलाषा पनपने लगी, मैं पढ़ना सीखूंगी और एक धार्मिक पांडुलिपि पढ़ूंगी। मैं अभागी थी। उन दिनों स्त्रियों को नहीं पढ़ाया जाता था। बाद में मैं स्वयं ही अपने विचारों का विरोध करने लगी। मुझे क्या हो गया है, स्त्रियां पढ़ती नहीं हैं, फिर मैं कैसे पढ़ूंगी? फिर मुझे एक स्वप्न आया। मैं चैतन्य भागवत, जो एक संत थे मध्यकालीन भारत के धार्मिक आंदोलन के, जिन्होंने बंगाल में अपने धार्मिक उपदेशों को फैलाया और लोगों तक पहुंचाया। बाद में दिन के समय जब मैं रसोई में बैठी हुई भोजन बना रही थी, मैंने अपने पति को सबसे बड़े बेटे से कहते हुए सुना, विपिन, मैंने अपनी चैतन्य भागवत यहाँ छोड़ी है, जब मैं इसे मंगवाऊं तुम इसे अंदर ले आना। वे पुस्तक वहीं छोड़कर चले गए। जब पुस्तक अंदर रख दी, मैंने चुपके से उसका एक पन्ना निकाल लिया और सावधानी से उसे छुपा दिया। उसे छुपाना भी एक बहुत बड़ा काम था, क्योंकि किसी को भी वह मेरे हाथ में नहीं दिखना चाहिए था। मेरा सबसे बड़ा बेटा उस समय ताड़ के पत्तों पर लिखकर अक्षर बनाने का अभ्यास कर रहा था। उसमें से से भी मैंने एक छिपा दिया। जब मौका मिलता मैं जाती और उस पन्ने के अक्षरों का मिलान अपने याद किए हुए अक्षरों से करती। मैंने उन शब्दों का भी मिलान करने की कोशिश की जो मैं दिन भर में सुनती रहती थी। अत्यधिक जतन और कोशिशों से एक लंबे समय के बाद मैं पढ़ना सीख सकी। रास सुंदरी देवी के अक्षर ज्ञान ने उन्हें चैतन्य भागवत पढ़ने का अवसर दिया। स्वयं अपने लेखन से उन्होंने संसार को उस समय की स्त्रियों के जीवन के बारे में जानने का एक अवसर दिया। राम सुंदरी देवी ने अपने दैनंदिन जीवन के अनुभवों को विस्तार से लिखा।
ऐसे भी दिन होते थे जब उन्हें दिन भर में क्षण भर का भी विश्राम नहीं मिलता था। इतना समय भी नहीं था कि वे जरा बैठकर कुछ खा ही लें। आइए अब हम आधुनिक भारत की एक अन्य महिला रमाबाई पंडिता के बारे में जानें। महिला शिक्षा की ये योद्धा स्वयं कभी स्कूल नहीं गई, पर अपने माता-पिता से उन्होंने पढ़ना लिखना सीख लिया। उन्हें पंडिता की उपाधि दी गई क्योंकि वे संस्कृत पढ़ना लिखना जानती थी, जो उस समय की औरतों के लिए एक बहुत बड़ी उपलब्धि थी। औरतों को तब यह ज्ञान अर्जित करने की अनुमति नहीं थी। उन्होंने अठारह सौ अट्ठानवे में पुणे के पास खेड़ गांव में एक मिशन स्थापित किया, जहां विधवा स्त्रियों और गरीब औरतों को पढ़ने लिखने तथा स्वतंत्र होने की शिक्षा दी जाती थी। उन्हें लकड़ी से चीज़ें बनाने, छापा खाना। रमाबाई का यह मिशन आज भी सक्रिय है। उस समय महिलाओं को तो शिक्षा का बिल्कुल ही अधिकार नहीं था, लेकिन उस समय भी एक महिला रुकैया सखावत हुसैन, जो एक मुस्लिम महिला थी, उसने भी अपने दम पर अपनी शिक्षा को प्राप्त किया। रुकैया सखावत हुसैन एक धनी परिवार में पैदा हुई थी, जिसके पास बहुत ज़मीन थी। यद्यपि उन्हें उर्दू पढ़ना और लिखना आता था, परंतु उन्हें बंगला और अंग्रेजी सीखने से रोका गया। उस समय अंग्रेजी को ऐसी भाषा के रूप में देखा जाता था जो लड़कियों के सामने नए विचार रखती थी, जिन्हें लोग लड़कियों के लिए ठीक नहीं मानते थे, इसलिए अंग्रेजी अधिकतर लड़कों को ही पढ़ाई जाती थी। रुकैया ने अपने बड़े भाई और बहन के सहयोग से बांग्ला और अंग्रेजी पढ़ना और लिखना सीखा। आगे जाकर वे एक लेखिका बनी। 1905 में जब वे केवल 25 वर्ष की थी, अंग्रेजी भाषा के कौशल का अभ्यास करने के लिए उन्होंने एक उल्लेखनीय कहानी लिखी, जिसका शीर्षक था सुल्ताना का स्वप्न। कहानी में सुल्ताना नामक एक स्त्री की कल्पना की गई थी जो लेडीलैंड नाम की एक जगह पहुंचती है। लेडीलैंड एक ऐसा स्थान था जहां पर स्त्रियों को पढ़ने, काम करने और आविष्कार करने की स्वतंत्रता थी। इस कहानी में महिलाएं बादलों से होने वाली वर्षा को रोकने के उपाय खोजती हैं और हवाई कारें चलाती हैं। लेडीलैंड में पुरुषों की आक्रामक बंदूकें और युद्ध के अन्य अस्त्र शस्त्र स्त्रियों की बौद्धिक शक्ति से हरा दिए जाते हैं और पुरुष एक अलग थलग स्थान में भेज दिए जाते हैं।
जैसा कि आपने देखा, रुकैया सखावत हुसैन उस समय स्त्रियों के हवाई जहाज़ और कार चलाने का स्वप्न देख रही थी। जब लड़कियों को स्कूल तक जाने की अनुमति नहीं थी, इस इस तरह से शिक्षा ने रुकैया का जीवन बदल दिया। रुकैया केवल स्वयं शिक्षित होकर संतुष्ट नहीं हुई, उनकी शिक्षा ने उन्हें स्वप्न देखने और लिखने की ही शक्ति नहीं दी, वरन उससे भी अधिक करने की शक्ति दी। 1910 में उन्होंने कोलकाता में लड़कियों के लिए एक स्कूल खोला जो आज भी कार्य कर रहा है। तो बच्चों, इन शिक्षित महिलाओं के उदाहरण के साथ ही हमारा ये जो अध्याय है इसका पहला भाग समाप्त होता है। अब इस भाग में आपने क्या समझा, क्या जाना, आइए हम उसको प्रश्न उत्तर के माध्यम से जानने का थोड़ा प्रयास करें। पहले हम बहुविकल्पी प्रश्न करेंगे। प्रश्न नंबर एक, निम्न में से कौन सा व्यवसाय महिलाओं के लिए सबसे उपयुक्त माना जाता है? और विकल्प हैं मिल मजदूर, नर्स, वैज्ञानिक, किसान। बिल्कुल सही, नर्स को सबसे उपयुक्त माना जाता है महिलाओं के लिए। प्रश्न नंबर दो, अमार जिबोन किस भारतीय महिला द्वारा लिखित पहली आत्मकथा है? विकल्प हैं पंडिता रमाबाई, रुकैया सखावत हुसैन, रास सुंदरी देवी, लक्ष्मी लाकरा। बिल्कुल सही, रास सुंदरी देवी के द्वारा अमार जिबोन आत्मकथा लिखी गई है। प्रश्न नंबर तीन, लक्ष्मी लाकरा निम्न में से किस लिए प्रसिद्ध है? विकल्प हैं, वह भारत की पहली महिला पायलट है, वह उत्तरी भारत की पहली महिला इंजन चालक है, वह भारत की पहली स्नातक या ग्रेजुएट है, वह देश की पहली महिला बस चालक है। बिल्कुल सही, वह उत्तरी भारत की पहली महिला इंजन चालक है। रूढ़िवादी धारणा क्या होती है? विकल्प हैं जो पुरानी हो, रीति रिवाजों पर आधारित हो, यह परंपरागत होती है या ये सभी। तो इसका विकल्प है ये सभी। रूढ़िवादी धारणा पुरानी भी होती है, रीति रिवाजों पर भी आधारित होती है और परंपरागत भी होती है। अब हम लघु उत्तरात्मक प्रश्न करेंगे। महिलाओं के लिए नर्स की नौकरी अच्छी क्यों मानी जाती है? उत्तर, क्योंकि महिलाएं अधिक सहनशील और विनम्र होती हैं और इसलिए मरीजों की देखभाल अच्छी तरह से करती हैं। प्रश्न नंबर दो, रमाबाई को पंडिता की उपाधि क्यों दी गई थी? उत्तर, रमाबाई कभी विद्यालय नहीं गई थी, लेकिन अपने माता-पिता से उन्होंने पढ़ना लिखना शुरू कर दिया था। उन्हें पंडिता की उपाधि दी गई क्योंकि वे संस्कृत पढ़ना लिखना जानती थी, जो उस समय औरतों के लिए बहुत बड़ी उपलब्धि थी। तो बच्चों, इसके साथ ही इस अध्याय का पहला भाग समाप्त होता है।
बाद में दूसरे भाग के साथ हम जल्दी ही मिलेंगे। तब तक स्वस्थ रहें, खुश रहें।